नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। मैं हूं सौरभ शर्मा, आप देख रहे हैं Kurukshetra. त्रिपुरा में आज वोट पड़ गए, लेकिन आज से जो ये चुनावी मैराथन शुरू हुआ है यह अब सीधे जाकर थमेगा 2024 में, जब प्रधानमंत्री चुनने वाला इलेक्शन होगा। अब से लेकर मई 2024 तक 10 चुनाव होने हैं, यानी अगले एक साल तक नेताओं को तो सांस लेने की फुर्सत नहीं होगी। हम और आप भी दम साधे देखेंगे कौन कितने पानी में है। त्रिपुरा, मेघालय, नागालैंड के नतीजे 2 मार्च को आ जाएंगे। तीनों जगह बीजेपी किसी ना किसी तरह सरकार में है और इसके बाद शुरू होंगे बड़े राज्यों के मुकाबले। मई में कर्नाटक बड़ा राज्य है, दक्षिण में बीजेपी का इकलौता राज्य है। फिर नवंबर दिसंबर आते आते मध्य प्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना। ऐसे समझ लीजिए जैसे बोर्ड की परीक्षा से पहले प्री बोर्ड होता है, तो उसी प्री बोर्ड का साल है ये 2023। और 2024 में तो खैर फिर दुनिया का सबसे बड़ा चुनाव होना ही है। पहले थोड़ी आज की बात करते हैं। सबसे बड़ा अपडेट यह है कि शाम 5 बजे तक त्रिपुरा में 76% वोटिंग हुई है। अपने आप में बहुत बड़ी बात है। 76% वोटिंग को बंपर वोटिंग कहते हैं। त्रिपुरा में बीजेपी ने 2018 में 25 साल पुरानी लेफ्ट की सरकार को हटाया था। करिश्मा अगर किसी चीज को कहते हैं तो वो यही था। बहुत लोग मानते हैं कि त्रिपुरा के लोग सरकार किसी एक इलेक्शन के लिए नहीं बल्कि एक दौर के लिए चुनते हैं। लेकिन बीजेपी की राह क्या इस बार उतनी ही आसान लग रही है? भले ही बीजेपी ने देश को आदिवासी समाज से एक पहली राष्ट्रपति दी, लेकिन त्रिपुरा का 30% ट्राइबल वोट जब अपनी मुट्ठी खोलेगा तो किसके खाते में क्या आएगा, यह सवाल। त्रिपुरा में इस बार तीन तरफा मुकाबला है। बीजेपी अपनी ट्राइबल सहयोगी पार्टी के साथ है, दूसरी ओर कांग्रेस और लेफ्ट जो दशकों तक एक दूसरे की जड़ें खोदते रहे और अब एक साथ है। और अब एक तीसरा किरदार उभर कर सामने आया है। इसी किरदार ने पिच कुछ टेढ़ी कर दी है। यह है त्रिपुरा के महाराज प्रद्योत विक्रम देव बर्मन। कुछ वक्त पहले तक कांग्रेस पार्टी में थे, अब अपनी पार्टी बना ली है। त्रिपुरा के मूल आदिवासी समाज के लिए ये अलग ग्रेटर त्रिपुरा लैंड की मांग कर रहे हैं। हर पार्टी ने इन्हें खूब रिझाया, लेकिन महाराज डिगे नहीं। त्रिपुरा की 60 में से 20 सीटें एसटी कैटेगरी के लिए रिजर्व्ड है। बीजेपी और उसकी साथी ने पिछली बार इनमें से 18 सीटें जीती थी। अब इस बार महाराज प्रद्योत के उतरने से किसका गणित बिगड़ेगा देखेंगे। वैसे त्रिपुरा में आज जो बंपर वोट पड़े उनमें ट्राइबल वोट सबसे ज्यादा माने जा रहे हैं। और अब ये ट्राइबल वोट की क्या अहमियत है इसे आप यूं समझिए कि केवल त्रिपुरा में नहीं, इसके बाद होने वाले तमाम राज्यों के चुनाव में तेलंगाना, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, राजस्थान, सब जगह ट्राइबल वोट खेल कर सकता है। अब ये इत्तेफाक था या कुछ और कि आज त्रिपुरा में वोट पड़ रहे थे और दिल्ली में प्रधानमंत्री मोदी आदि महोत्सव की शुरुआत कर रहे थे। वहां वो बोले कि जितना उनकी सरकार ने आदिवासी जनजाति समुदाय के लिए किया उतना आज तक कभी किसी ने नहीं किया।
आज मोदी जब बोले तो वामपंथी उग्रवाद का भी जिक्र किया और कहीं ना कहीं त्रिपुरा में लेफ्ट और कांग्रेस के गठबंधन को घेरा भी। तो पहले सुनते हैं दिल्ली में क्या बोले प्रधानमंत्री मोदी।
इस साल के बजट में अनुसूचित जनजातियों के लिए दिया जाने वाला बजट भी 2014 की तुलना में पांच गुना बढ़ा दिया गया है। आदिवासी क्षेत्रों में बेहतर आधुनिक इंफ्रास्ट्रक्चर बनाया जा रहा है। आधुनिक कनेक्टिविटी बढ़ने से पर्यटन और आय के अवसर भी बढ़ रहे हैं। देश के हजारों गांव जो कभी वामपंथी उग्रवाद से प्रभावित थे, उन्हें अब 4G connectivity से जोड़ा जा रहा है। यानी जो युवा अलग थलग होने के कारण अलगाववाद के जाल में फंस जाते थे, वो अब इंटरनेट और इंफ्रा के जरिए मुख्य धारा से कनेक्ट हो रहे हैं।
हम आज बात केवल त्रिपुरा की नहीं करेंगे, जैसा हमने आपसे कहा आज से शुरू हुए इस चुनावी महासंग्राम की और पड़ावों की भी आज बात होगी और राज्यों की भी बात करेंगे। लेकिन त्रिपुरा में एक कैरेक्टर इतना इंटरेस्टिंग है कि उनकी बात आपको जरूर सुननी चाहिए। महाराजा प्रद्योत जो अपनी अलग पार्टी बनाकर चुनाव लड़ रहे हैं, ये कह रहे हैं कि सरकार तो मेरी ही बनेगी चाहे कोई कुछ कर ले। एक कदम आगे बढ़ के ये तो पहले ये भी कह चुके हैं कि केवल हमारे एमएलए बिकने के लिए नहीं है, जरूरत पड़ी तो मैं अपना महल बेच दूंगा, बीजेपी के एमएलए खरीदूंगा, लेकिन सरकार बनाऊंगा। आज हमारे संवाददाता से बात करते हुए आप जरा इनका कॉन्फिडेंस देखिए।
आशावान आप हैं और चुनाव के बाद आपकी भूमिका क्या हो?
मैं अगर इलेक्शन में निकला हूं तो जीतने के लिए निकला हूं और अपने ही बहुमत से सरकार बनाने के लिए निकला हूं। और ये बात सब पार्टीज कहेगी, मैं भी यही बात कहूँगा। और मैं आशा करता हूं कि हमारा जनता जो है वो हमें इस बार एक चांस देगा। ये मेरा दिल की बात का आशा है कि वो हमें इस बार एक मौका ज़रूर देगा।
आप 42 सीटों पर लड़ रहे हैं, आप इससे पहले पीसीसीसी प्रदेश कांग्रेस कमेटी के चीफ रहे हैं, आपने अलग रास्ता क्यों चुना और आपको लग रहा है कि 42 सीट में आप इतना इंपैक्ट कर पाएंगे कि आप बीजेपी और लेफ्ट और कांग्रेस के गठबंधन को मात दे दें?
नहीं, जैसे कि एक मैं उल्टा सवाल पूछता हूं कि सब लोग कहते हैं कि महाराष्ट्र तो 20 सीट में ही जीत रहे हैं, तो 42 सीट्स में क्यों फाइट कर रहे हैं? तो ये सवाल मैं बीजेपी से भी पूछ सकता हूँ कि आप 40 सीट में क्यों नहीं फाइट कर रहे हैं? पॉलिटिक्स में, राजनीति में कोई किसी को एक सीमा के अंदर नहीं रख सकता है। मैं मैंने कोशिश की है कि इस बार पूरे त्रिपुरा में बंगाली हो, मणिपुरी हो, आदिवासी हो, आ, हमारे मुसलमान हो, सबको लेकर हम एक अलायंस करें जहां में हम आगे बढ़ सके। कांग्रेस मैंने क्यों छोड़ा, कांग्रेस को बहुत लोग क्यों छोड़ रहे हैं, ये बात आपको कांग्रेस से पूछना चाहिए, क्योंकि कांग्रेस को छोड़ने के बाद ही मैं आज यहाँ तक पहुँचा हूँ। जब मैं कांग्रेस में था तो मुझे काम करने का मौका नहीं मिला, मुझे दबाया गया।
आइए मेहमानों के पास चलते हैं। आपने त्रिपुरा के इन किरदार को सुना। हमारे साथ सुधांशु त्रिवेदी जी जुड़ने वाले हैं अब से थोड़ी देर में बीजेपी से। हमारे साथ अंशुल अभिजीत जी जुड़ चुके हैं, कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय प्रवक्ता। अंशुल जी, स्वागत है आपका। विवेक श्रीवास्तव जी हमारे साथ हैं सीपीआई से। विवेक जी, स्वागत है आपका भी। देवेंद्र शुक्ला जी मेरे साथ स्टूडियो में हैं, चुनाव विश्लेषक हैं, सेफोलॉजिस्ट हैं, मेटराइज आपकी कंपनी है। देवेंद्र जी, आपका स्वागत है। तो शुरुआत में देवेंद्र जी आपसे ही करना चाहता हूं। देखिए, दर्शकों के लिए तो एक ही चीज मायने रखती है जो आपको आज सुन रहे हैं। आपका आंकलन बता दीजिए, त्रिपुरा आज में आज जो वोट पड़े, छिहत्तर परसेंट वोट पड़ना, अब ये जो 25 साल की लेफ्ट की सरकार बीजेपी ने हटाई, उसके बाद 5 साल की कंटिन्यूएशन वाला वोट आपको लग रहा है या फिर परिवर्तन वाला वोट लग रहा है?
सौरभ, आमतौर से जब भी वोटर टर्नआउट किसी स्टेट में देखा जाता है तो वो दो तरीके होते हैं। एक तो ये है कि त्रिपुरा में वोटर टर्नआउट अच्छा है, इसमें कोई शक नहीं है, छिहत्तर परसेंट प्लस है और अभी ये पाँच बजे तक के ही आंकड़े हैं, कुछ और भी सुधार होगा। इलेक्शन कमीशन की पीसीबी अभी शायद ये प्रोग्राम के दौरान ही होगी तो और इसमें सुधार का पता लग पाएगा। लेकिन ये वोटर टर्नआउट अगर लास्ट ईयर और लास्ट टू लास्ट ईयर मतलब 2000 आप तेरह और 18 से इनकी तुलना करें तो ये वोटर टर्नआउट काफ़ी गिरा हुआ है। अब वोटर टर्नआउट गिरे हुए की व्याख्या जो अगर लेफ्ट के यहाँ प्रवक्ता होंगे उनसे आप बात करेंगे या लेफ्ट का जो पक्ष रखेंगे वो और जो बीजेपी का पक्ष रखेंगे वो, तो वो अपनी अपनी तरीके से इनकी व्याख्या करेंगे।
अच्छा, कम है, इसलिए तो मैंने आपसे पूछा है।
हाँ नहीं, व्याख्या अभी मैं भी बहुत स्पष्ट इसलिए नहीं कर पाऊंगा कि वोटर टर्नआउट छिहत्तर परसेंट अगर आया है तो इसको फाइनली देखना चाहिए कि जैसे लास्ट टाइम का जो नवासी परसेंट था उसके आसपास कितना आ पाता है।
चलिए ठीक, मैं जनरल सेंटिमेंट त्रिपुरा में क्या है इस बार? हमने भी दर्शकों को बताया कि एक तीसरे खिलाड़ी आ गए हैं जो वहां की रॉयल फैमिली से हैं, उनका बड़ा जो होल्ड बताया जा रहा है ट्राइबल रिजर्व सीटों के ऊपर, 20 सीटों के ऊपर। कांग्रेस और लेफ्ट इस बार एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं। पिछली बार वोट प्रतिशत में 1-2% का फासला था बीजेपी और लेफ्ट के बीच में। क्या इस बार कहानी लग रही है?
नहीं, बीजेपी और लेफ्ट के बीच में एक दो परसेंट का फासला सौरभ नहीं था। बेसिकली बीजेपी का जो एलआई था आईपीएफटी करके, Indigenous People's Front of Tripura, वो अगर उन दोनों का वोट शेयर आप जोड़ लेंगे तिरालीस और साढ़े सात परसेंट, तो वो लगभग पचास परसेंट हो जाएगा।
दोनों को मिला के
और लेफ्ट के जो एलआईज थे कि छप्पन के अलावा तीन या चार सीटें उन्होंने जो दूसरों को दी थी वो जोड़ के भी वो पैंतालीस परसेंट के आसपास ही हो रहा था। तो पाँच परसेंट का स्पष्ट गैप था। अब देखने की चीज़ ये है कि कांग्रेस साथ में आई तो है, लेकिन कांग्रेस को अगर 2018 में देखा तो 1.72 परसेंट के आसपास ही वोट आया था। कांग्रेस का जो मेजर वोट शेयर है वो शिफ्ट होकर बीजेपी में आ गया है। इस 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 इलेक्शन मतलब 2018 और 2023 का जो ये इलेक्शन है, इसके बीच में जो एक महत्वपूर्ण इलेक्शन हुआ था वो था पार्लियामेंट्री इलेक्शन 2019 का। पहली बार ऐसा हुआ था कि बीजेपी ने दोनों ही जो सीटें हैं त्रिपुरा की वो अपने खाते में डाल ली थी और लेफ्ट फ्रंट को पीछे छोड़ते हुए कांग्रेस जो है वो दूसरे नंबर की पार्टी थी, उसके पास लगभग 23 परसेंट वोट था, बीजेपी उनचास पे थी और लेफ्ट फ्रंट बमुश्किल जो है वो सोलह सत्रह परसेंट के आसपास ही रह पाया था। तो लेफ्ट के पास पहली बड़ी एक चुनौती तो ये है कि वो भले ही कांग्रेस उनके साथ आ गई है, लेकिन क्या वो तिरालीस परसेंट के वोट शेयर के ऊपर बढ़ पाते हैं इस घटे हुए वोटर टर्नआउट के बाद। दूसरा यह है कि जैसे 2018 का जो इलेक्शन था उस समय तक त्रिपुरा में आमतौर से लेफ्ट को हराना ये मतलब सोचा भी नहीं जा सकता था, लेकिन 2018 और फिर 2019 में जो उनकी लगातार दो बड़ी हार हुई हैं उसके बाद से उसको अपराजय की श्रेणी में नहीं रखा जाता। तो अब वोटर का माइंडसेट भी थोड़ा सा चेंज हो गया है। दूसरा यह है कि डबल इंजन की सरकार जैसा बीजेपी बोलती है तो उसने पिछले पांच सालों में जिस तरीके से परफॉर्म किया है उससे भी जो उनका नया एक वोटर क्लास तैयार हुआ होगा, चाहे वो एससी वोट हैं, एससी वोट भी वहाँ पे अच्छी संख्या में है, क्योंकि त्रिपुरा में अगर 60 सीट्स हैं तो उसमें से 20 सीटें जो हैं वो ट्राइबल हैं, 10 सीटें एससी हैं और 30 सीटें जनरल हैं। तो ये डिवीजन जो है वो बहुत ही स्पष्ट सा है।
ठीक है।
बीजेपी ने अपनी अलग अलग योजनाओं वो केंद्र और राज्य के स्तर पे लागू की और जिस तरीके से उनको चलाया है उसकी भी परीक्षा जो है इस वोटर ये जो वोटिंग हुई है इसके परिणामों से आकलित होगी। मेरा ये मानना ये है कि इलेक्शन अभी बहुत ही खुला हुआ है और ट्रायंगुलर होने के कारण अभी इलेक्शन को जज कर पाना कि कौन सी पार्टी बिल्कुल फाइनली इलेक्शन को निकाल रही है वो फिलहाल अभी के वोटर टर्नआउट को देखते हुए बता पाना संभव नहीं।
देखिए, अब तो अब तो किसी के कहने से कोई फर्क पड़ता नहीं, क्योंकि वोट पड़ चुका है, तो कोई ये तो है नहीं कि आपके कुछ कहने से या किसी और के कहने से कोई वोट पर वोटर के माइंडसेट पे असर पड़ेगा। तो इसलिए आपसे पूछ रहा हूं, आपके हिसाब से एज किसको दिखाई दे रहा है, चाहे कितना ही छोटा सही?
देखिए ये आ, मुझे ऐसा लगता है कि आ, जो ये इलेक्शन का फाइनली रिजल्ट आएगा उसमें सबसे बड़ी पार्टी के तौर पे इसमें कोई संशय किसी को नहीं होना चाहिए कि बीजेपी ही होगी। लेफ्ट और कांग्रेस को कितनी सीटें आती हुई ये देखने की चीज़ है और त्रिपुरा मोथा को बिल्कुल नलीफाई करके या उनको साइडलाइन करके या ये सोचा जाए कि वो हवाई हैं, ऐसा नहीं है, क्योंकि जो हाँ जो लोकल बॉडी इलेक्शन हुए थे वहाँ पे ट्राइबल एरिया की जो सीट्स थी उन पे जो है वो ट्राइबल जो पार्टी के रूप में उन्होंने एक प्रयोग किया था वो काफ़ी सफल रहा था।
वो राजा राजा साहब की पार्टी जो है। जी,
तो आ, आ, मुझे ऐसा लगता है कि वो 20 में से कहीं ना कहीं ट्राइबल एरिया की जो सीटें हैं, भले ही बीजेपी के एल I I P F T हो, इसके बावजूद भी त्रिपुरा मोथा जो है वो 20 सीटों में से 7 से 12 के बीच में कहीं ना कहीं सीटें निकालेगा और सरकार के निर्माण में उनकी भूमिका जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो इंपॉर्टेंट होने जा रही है।
और नंबर एक पार्टी बीजेपी बन जाएगी, ऐसा आपको लगता है?
नंबर एक पार्टी नंबर एक पार्टी मुझे अभी तक ऐसा लगता है कि एंटी इनकम्बेंसी के बावजूद भी बीजेपी ने जो छह एमएलए के टिकट काटे हैं।
ठीक है, इंटरेस्टिंग एनालिसिस है आपका। मैं अब अपने बाकी मेहमानों के पास, राजनीतिक मेहमानों के पास चलता हूं। सुधांशु जी भी जुड़ गए हमारे साथ। सुधांशु जी, स्वागत है आपका। चुनौती माना जा रहा है आपके लिए बरकरार रखने की है सत्ता, 25 साल की लेफ्ट की सरकार को आपने आया, बहुत लोग कहते हैं 25 साल की एंटी इनकम्बेंसी थी और एक विकल्प बीजेपी ने दिया। अब इस बार वही लेफ्ट और कांग्रेस एक हो चुके हैं। तृणमूल कांग्रेस भी कुछ सीटों पर चुनाव लड़ रही है। जो वहां की रॉयल फैमिली से आते हैं महाराजा प्रद्योत, वो वहां पर चुनाव लड़ रहे हैं और वो वो भी ये नहीं कह रहे हैं कि मैं किस ओर झुकूंगा चुनाव के बाद। तो इस बार कहना है कि स्पष्ट कुछ कह पाना आपकी पार्टी के लिए, परफॉर्मेंस के लिए कुछ आसान नहीं है त्रिपुरा में। सुधांशु जी,
देखिए, त्रिपुरा के इस चुनाव के संदर्भ में मैं कहना चाहूंगा, क्या पिछली बार कोई ये कह रहा था कि भाजपा क्लियर मेजॉरिटी के साथ 25 साल से जमे हुए कम्युनिस्टों को हटा सकती है? अगर हम यही कहें तो इस चुनाव के बाद त्रिपुरा की राजनीति में कितना बड़ा गुणात्मक परिवर्तन आया है। आज सारी पार्टियां बीजेपी के खिलाफ, यानी आप सोचिए कहां एक तरफ कम्युनिस्ट और कांग्रेस होते थे, सत्ताधारी दल, मुख्य विपक्षी दल, आज दोनों मिलके एक हो गए भाजपा के खिलाफ। वह दल जो पांच साल पहले इररिलेवेंट माना जाता था, यह कल्पना ही नहीं की जाती थी कि हम त्रिपुरा की राजनीति में कहीं स्टैंड करेंगे, और आज सडनली वो पॉलिटिक्स बीजेपी वर्सेस रेस्ट पे है। और जैसे आपके चुनाव विश्लेषक जी भी बोल रहे थे, जो जस्ट पहले मैंने देखा कि वो भी ये मान रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी सबसे बड़ी पार्टी होगी, परंतु आप आश्वस्त रहिए, भारतीय जनता पार्टी स्पष्ट बहुमत के साथ दोबारा प्रो इनकम्बेंसी और पॉजिटिव एटीट्यूड के साथ, क्योंकि अब हत्याओं का दौर समाप्त हो गया है, विकास को लेकर जो जनता के साथ छलावा होता था वो समाप्त हो गया है। फैक्ट यह है कि कम्युनिस्ट, कांग्रेस और त्रिपुरा मोथा तीनों भारतीय जनता पार्टी से ही लड़ रहे हैं। अगर आप किसी से भी पूछेंगे वो कहेंगे हमारा मुकाबला भाजपा से है। इसलिए मेरा यह मानना है कि चुनाव का परिणाम बिल्कुल डिसाइसिवली हमारे पक्ष में आने जा रहा है। और ये जितने भी प्रकार की बातें हैं, अगर आप देखें तो पिछले चुनाव में इससे ज्यादा बातें हमारे खिलाफ बोली जा रही थी और हमारे दावे को कंपेरेटिवली कम सीरियस यानी अपेक्षाकृत कम गंभीर माना जा रहा था। आज की स्थिति हम ये विश्वास से कहना चाहेंगे कि हाईवे का मामला हो, घर में नल पहुंचाने का मामला हो, शांति व्यवस्था स्थापित करने का मामला हो, जितना बड़ा परिवर्तन त्रिपुरा की जनता ने देखा है तो निर्णायक जनादेश भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में देखा।
तो इसका मतलब आप ये कह रहे हैं कि अब से लेकर 24 तक के चुनावों की जो श्रृंखला है उसमें आपकी शुरुआत जो है वो जीत के साथ होने जा रही है। जरा मैं अपने लेफ्ट और कांग्रेस के साथियों को चर्चा में लाऊं। अंशुल जी, आ, आप इस बार लेफ्ट आपका बड़े भाई की भूमिका में है त्रिपुरा के अंदर। तो मैं पहले स्पेसिफिक त्रिपुरा की बात करना चाहता हूं। दावा आपने सुन लिया सुधांशु जी का जो है, आ, सारी पार्टियां इनके खिलाफ लड़ रही हैं, कह रहे हैं 2018 में भी यही था, इस बार भी यही है, नतीजा भी 2018 वाला ही होगा।
नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर इस सरकार की जो अयोग्यता है, इनकी अक्षमता है, इनके इनके जो खोखले वादे हैं, ये सब उभर के आएंगे। और मुझे पूरी उम्मीद है, उम्मीद क्या विश्वास है कि हमारा जो गठबंधन है, एक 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 नई एकता का सृजन हुआ है। आपने देखा बिहार में भी ऐसा ही हुआ था, यहाँ पर भी हुआ है।
विपक्ष एकजुट हो रहा है और मोरी मुझे पूरा विश्वास है कि वो सत्ता में आएंगे, आवाम हुकूमत का हक हमें ही देगा।
बंगाल में नहीं हुआ था।
इसकी बहुत सारी वजह हैं, क्षमता तो एक वजह है, वादे तो वो करते रहते हैं। आदिवासियों के लिए प्रधानमंत्री जी ने भी पार्लियामेंट में भी बोला, पूरा उनका एक तरह से जो वक्तव्य था वो आदिवासियों के लिए था, लेकिन ये बिल्कुल खोखले शब्द हैं क्योंकि एक तरफ तो आप आदिवासियों की बात करते हैं, उनको समर्थन की, उनके विकास की, और दूसरी तरफ आप जो जितने भी संशोधन है, जितने भी नियम ला रहे हैं, जैसे फॉरेस्ट कंजर्वेशन रूल्स ला रहे हैं, उसमें आप आदिवासियों का हक छीन रहे हैं, उनकी जमीन, उनका जंगल उनसे छीन रहे हैं।
जी
आप फॉरेस्ट से नॉन फॉरेस्ट यूज में कर रहे हैं, बड़े-बड़े उद्योगपतियों को आप प्रसन्न करने के लिए उनको जंगल की जमीन दे रहे हैं।
अंजुली, जैसा मैंने भी बताया कि 20 जो वहां की रिजर्व ट्राइबल सीटें हैं, ये एनडीए की जब वहां सरकार बनी तो ये 18 सीटें उसमें से जीते थे। तो आप कह रहे हैं पांच साल में माहौल इतना बदल गया है कि अब बिल्कुल उल्टा स्वीप होगा। लेकिन मैं आपसे कांग्रेस पार्टी के बारे में पूछना चाहता हूं। देखिए, कांग्रेस पार्टी को पौने दो परसेंट वोट पिछली बार मिला था। कांग्रेस पार्टी ऐसा लग रहा है कि वहां अपनी वजूद की लड़ाई लड़ रही है इस वक्त त्रिपुरा के अंदर। जैसा बंगाल में हो चुका वैसा कहीं त्रिपुरा में होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप इस अलायंस में क्या कंट्रीब्यूट कर रहे हैं लेफ्ट के साथ?
नहीं, देखिए, हमारा एक वहां पर महत्व है, वहां पर एक, एक ऐतिहासिक पार्टी है और इसमें कोई शक नहीं कि देखिए हर पार्टी बहुत एक पुरानी पार्टी है, एक यहाँ पर पार्टी में तो उतार चढ़ाव होते रहते हैं, इस पार्टी के सामने चुनौतियां भी हैं, इसमें कोई इनकार नहीं कर सकता, लेकिन हमारा महत्व है, हमारा वजूद की लड़ाई यहाँ पर नहीं है, ये सत्ता की लड़ाई है और जमहूरियत में सत्ता की लड़ाई ही लड़ी जाती है और ये हम लड़ रहे हैं।
जी ठीक है, ठीक।
हमें पूरा यकीन है कि हम सत्ता में आएंगे, आवाम हमें ही चुनेगी, इस गठबंधन को चुनेगी, क्योंकि वो बिल्कुल त्रस्त है, वो बिल्कुल मायूस है।
मैं जरा इस पर एक कमेंट ले लूं सुधांशु जी का। आपने कहा हम वजूद की नहीं सत्ता की लड़ाई लड़ रहे हैं और सत्ता मिलेगी कांग्रेस को।
देखिए, मेरा यह कहना है, अलग अलग दल अपने अलग अलग कारणों से चुनाव लड़ रहे हैं। आ, जो कम्युनिस्ट पार्टी है उसको अपनी जमीन बचानी है, जो नई पार्टी है उसको यानी जो त्रिपुरा मोथा है उसको अपनी उपस्थिति दर्ज करानी है, और कांग्रेस को सिर्फ अपनी हैसियत बचानी है। सरकार सिर्फ भारतीय जनता पार्टी को बनानी है। अगर आप ईमानदारी की बात देखें, यदि इन दोनों दलों में यह विश्वास होता दूर दूर तक, तो आज एक ही जगह कम्युनिस्टों की सरकार है ना केरल में, वहां तो कांग्रेस मुख्य विपक्षी दल है। मुख्य विपक्षी दल ने आकर यहां आत्मसमर्पण कर दिया और उसके बाद कोई ये कहे कि उन्हें जीत का विश्वास था इसलिए आत्मसमर्पण कर दिया, तो मेरे विचार से यह दावा हास्यास्पद लगता है। तो त्रिपुरा की जनता ने जो कुछ संदेश दिया है या जो भाव दिखाई पड़ रहा है, कम्युनिस्ट पार्टी और कांग्रेस का गठबंधन अपने आप में इस बात का प्रमाण है कि उन्होंने यह स्वीकार कर लिया कि वो अकेले कहीं लड़ाई में हैं ही नहीं।
इसलिए उनको यह गठबंधन करने की जरूरत महसूस हुई है। और हम एक और बात कहें, आपने ऐसा कई बार देखा होगा सौरभ जी कि केंद्र में कोई सरकार साथ, दल साथ में है पर प्रदेश में अलग अलग है, पर एक प्रदेश में साथ में है और एक प्रदेश में अलग अलग है, ऐसा अद्भुत उदाहरण नहीं देखा होगा। और मैं याद दिलाना चाहता हूं, बंगाल में भी ये दोनों एक हुए थे। क्या हुआ था बंगाल का परिणाम? बंगाल में भी कम्युनिस्ट और कांग्रेस दोनों एक हुए थे। और मैं इस संदर्भ में एक और बात याद दिला दूं, बहुत कहा गया था बंगाल में भारतीय जनता पार्टी को अपेक्षाकृत सफलता नहीं मिली। मान्यवर, केवल 11 साल पहले 2011 तक चाइना के बाद अगर सबसे बड़ी जनसंख्या कम्युनिस्ट पार्टी के अंडर में थी, रूल में, तो वो बंगाल थी, जहां से वो साफ हो गए 11 साल में।
जी।
आज वहां लड़ाई भगवा बनाम हल्का भगवा बनाम गैर भगवा की हो गई, यानी तृणमूल और भाजपा के बीच में हो गई। वहां के इलेक्शन का नैरेटिव बदल गया, उसमें भी किसी को नजर आता हो कि बदलाव नहीं हुआ। इसीलिए मैं कह रहा हूं, मुझे लगता है वैसी कुछ कुछ कहानी त्रिपुरा में भी होगी। एक बार फिर कम्युनिस्टों ने, कांग्रेस ने हाथ मिलाया है, और इन लोगों का वैसे इतिहास रहा है कि कम्युनिस्टों ने जिस जिस से हाथ मिलाया है, जहां जहां चरण पड़े संतन के तहां बंटाधार, तो उस देश, व्यवस्था और पार्टी तीनों का बंटाधार हुआ है।
ठीक है,
इतिहास वैसे इस बात का साक्षी।
विवेक जी ने बड़ी धैर्य से सबको सुना, मुझे एक साथ सबके ऊपर पलटवार होगा, मुझे यकीन है। विवेक जी वो कह रहे हैं कि आपने गठबंधन किया कांग्रेस से, दुश्मन का दुश्मन दोस्त सुना था, दुश्मन के दुश्मन जो अपना खुद का भी दुश्मन हो उसको दोस्त बनाया आपने।
हाँ जी। जी। नहीं, ऐसा नहीं है, कांग्रेस कोई दुश्मन कभी नहीं रही है। और आपको ये मानना पड़ेगा कि देश के अंदर सेक्युलर बनाम कम्युनल राजनीति का एक दौर चल रहा है और आइडियोलॉजी के हिसाब से मित्र दलों के साथ, मित्र पार्टियों के साथ गठबंधन बिल्कुल नीतिगत तरीके से सही है, क्योंकि देश को बचाना है। हमने यूपीए वन में भी समर्थन दिया था कांग्रेस को, बिहार में हम इनके साथ लड़े गठबंधन में, बंगाल में लड़े, त्रिपुरा में लड़ रहे हैं। और ये गठबंधन जो है ये आइडियोलॉजी के आधार पे है। जहां जहां हमें लगता है या इन कांग्रेस को भी लगता है कि कुछ डिफरेंसेस हैं, उसको हम आयरन आउट करते हैं। तो ये आइडियोलॉजिकल एक टाइप है जो कि सिर्फ एक राज्य तक सीमित नहीं है और ये केंद्र में भी रहा है और आगे भी ये चलेगा। दूसरी बात, अब आप देखिए एंटी इनकम्बेंसी त्रिपुरा की इतनी ज्यादा थी जिसको ये अभी सुधांशु त्रिवेदी नहीं बताएंगे। इन्होंने एक सिंपल पीए को उठा करके मुख्यमंत्री नियुक्त करवा दिया। वो इनके खुद राइट विंग पत्रकारों को जेल में डाल रहे थे। चीफ मिनिस्टर आवास में आना इनके खुद के लोगों के लिए मुश्किल हो गया था, इतना बुरा हाल वहां पे हो गया था। इतनी कंप्लेंट्स खुद भाजपाइयों ने इनके हाईकमांड से उस मुख्यमंत्री की करी कि लास्ट में विप्लव देव को हटाना पड़ा, राज्य से ही बर्खास्त कर दिया। He has been realigned and thrown out. और फिर अब ये दूसरे आदमी को लेकर के आए। तो इतनी स्ट्रांग एंटी इनकम्बेंसी के बाद कुछ जो कांग्रेस के बड़े नेता जो राह से भटक गए थे, भाजपा में चले गए, सबकी घर वापसी हुई है।
Everybody is fighting on a Congress ticket now if you see the analysis. और लेफ्ट ने बहुत ही यंगस्टर्स को इस बार चांस दिया है और बड़े युवाओं को टिकट दिए गए हैं और बड़ा फेरबदल आप देखेंगे।
ठीक,
वामपंथ और कांग्रेस मिलकर के सत्ता में आएंगे, जितना मर्जी ढोल पीटना है सुधांशु त्रिवेदी जी पीट लें, गठबंधन की सरकार है, आइडियोलॉजी है।
अब सत्ता की बात तो नहीं पता नहीं, वो तो अब दो तारीख को पता चलेगा। मैं आपने अभी जो विश्वास जताया कांग्रेस पार्टी के साथ अपने गठबंधन पर, एक बार जरा देवेंद्र जी की राय उस पर जानना चाहता हूं।
नहीं नहीं, अब ये ये भी वही कह रहे हैं तो हमने भी कह दिया जी।
आपने कहा था कि बीजेपी ने कांग्रेस की जगह वहां पर हासिल की 2018 के चुनाव में, तो लेफ्ट की जो हैसियत थी वो बरकरार रही और आज भी है।
नहीं, लेफ्ट की हैसियत बरकरार रही है, मतलब प्रवक्ता जो सीपीआई के हैं वो ज़्यादा बेहतर बता पाएंगे। अगर लेफ्ट इतनी मजबूत स्थिति में था तो उसको कांग्रेस से अलायंस की जरूरत नहीं पड़ती। इनका कहना है कि नए इन्होंने कैंडिडेट्स दिए हैं, बिल्कुल ठीक बात है कि आपके पुराने कैंडिडेट इतनी बुरी तरीके से हार चुके थे कि अब आपके पास कोई बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं था। दूसरा कि 2019 का जो इलेक्शन में जो इनका इनका जो वोट वोट शेयर जो है,
नहीं तो विप्लव
जी
जो बुरी तरीके से कांग्रेस से भी पीछे चला गया, ठीक, उसकी व्याख्या ये किस तरीके से करेंगे। दूसरी बात है कि एंटी इनकम्बेंसी, ठीक है कि एंटी इनकम्बेंसी पाँच साल के बाद इनके खिलाफ हुई है, इसमें कोई संशय नहीं है, लेकिन एंटी इनकम्बेंसी को जिसे कहते हैं उसके असर को कम करने के लिए बीजेपी ने छह एमएलएस के टिकट काटे हैं, नए लोगों को इन्होंने भी मौका दिया है। दूसरा है कि बीजेपी 2018 के पहले त्रिपुरा में कोई फोर्स नहीं थी, या लोगों को या मतदाता को यह विश्वास करना संभव नहीं था कि लेफ्ट का मुकाबला बीजेपी कर सकती है। लेकिन अब जो है पिछले पांच सालों में यह सिनेरियो बहुत चेंज हो गया है। पार्लियामेंट्री इलेक्शन में भी बीजेपी ने अपने दम पे दोनों सीटें निकाली, और दूसरी चीज है कि अब भी वो बहुत कुछ अपने दम पे ही लड़ रहे हैं, क्योंकि चौवन से पचपन सीटें वो अपने अकेले के कैंडिडेट दे के लड़ रहे हैं, छह उनके एलआई के पास हैं। तो इसका मतलब है कि बीजेपी में आत्मविश्वास की भी कोई कमी नहीं है, पहली चीज।
जी
दूसरा है कि केंद्र और राज्य के स्तर पे उनके पास रिसोर्सेज हैं, वो उसको वहां पे मोबिलाइज करके इलेक्शन में कर रहे हैं यूज बेहतर तरीके से। और तीसरा यह है कि कहीं ना कहीं लेफ्ट फ्रंट और कांग्रेस का जो वोट है वो आपस में किस तरीके से ये एक दूसरे को ट्रांसफर कर पाएंगे, ये बंगाल के बाद दोबारा ये देखने लायक होगा कि ये क्या वोट ट्रांसफर एक दूसरे को कर पाते हैं।
ठीक है,
जो इन्होंने सैंतालीस और तेरह का डिवीजन किया है, तो डिवीजन पेपर पे कर लेना वो ठीक है, लेकिन वोट जब वहां पे आपके जिसे कहते हैं कि एक दूसरे को ट्रांसफर होंगे, वो रियल रिजल्ट में ही आप देख पाएंगे।
ठीक है, चलिए सुधांशु जी, जरा त्रिपुरा से आगे बढ़ते हुए बात करें, आगे जो चुनाव होने हैं इसमें ज्यादा परीक्षा आप ही की है। कर्नाटक में आपको बचानी है सरकार, राजस्थान, मध्य प्रदेश में आपकी सरकार है, इसके अलावा राजस्थान, छत्तीसगढ़, ये दो राज्य जो हैं जो आप इनसे लेना चाहते हैं। अब मैं लोकसभा और विधानसभा चुनाव का कंपैरिजन तो नहीं करूंगा, लेकिन इन चुनावों में आपकी परफॉर्मेंस पर बातें खूब होने जा रही हैं और मई में पहला अगला इम्तिहान आपका कर्नाटक का।
देखिए, आपके इस विषय के उत्तर के साथ साथ पहले एक लाइन त्रिपुरा पर भी कह देना चाहूंगा। अभी आपके चुनाव विश्लेषक शुक्ला जी ने जो एक बात कही उसी से लाइन लेता हूं। उन्होंने कहा 2018 से पहले जनता को यह विश्वास नहीं था कि भाजपा कम्युनिस्ट का मुकाबला कर सकती है। आज 2023 में स्थिति यह हो गई कि कम्युनिस्टों को यह विश्वास नहीं रह गया कि वो अकेले भाजपा का मुकाबला कर सकते हैं। तो इतना बड़ा गुणात्मक परिवर्तन आया। और एक और बात याद आई है, कम्युनिस्ट और कांग्रेस का सिर्फ राजनीतिक नहीं नैतिक पतन कितना हो गया है। कम्युनिस्ट पार्टी वो पार्टी है जो कहती थी कि धर्म एक अफीम है। इन्होंने पश्चिम बंगाल में फुरफुरा शरीफ के गद्दी नशी पीरजादा अब्बास सिद्दीकी की पार्टी से गठबंधन कर लिया। यानी जो पार्टी कहती थी धर्म एक अफीम है, वो धर्म गुरु, मुस्लिम धर्म गुरु के साथ गठबंधन कर ले। सोचिए कितना नीचे मामला आ गया। और पहली बार वो चीज जो कम्युनिस्ट पार्टी में दिखाई नहीं पड़ती थी, सौरभ जी मैंने स्वयं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक दो बार बोला है
प्रोग्राम था, हम इसको डिस्कस कर चुके हैं पहले भी सुधांशु जी,
विवेक जी मैं आता हूं।
कि भाजपा और कम्युनिस्ट पार्टी को छोड़कर लगभग सभी पार्टियां एक पारिवारिक फैमिली फीफडम में कन्वर्ट हो गई हैं। आज केरल में पहली बार ऐसा है कि पिनारी विजयन जी के दामाद को टिकट मिला और उसके बाद वो मंत्री बने और जिसमें सीनियर मोस्ट मंत्री थी उसको हटा के मंत्री बने। यानी ये कम्युनिस्ट पार्टी के इतिहास में पहला मौका है जब पिता मंत्री है और उनका दामाद जो है वो मंत्री है और किसी का मतलब बेटा बेटी या दामाद मंत्री हो और वो मुख्यमंत्री हो। तो ये दोनों स्तर पर इनका जो मॉरल डिक्लाइन है वह भी बहुत साफ दिखाई पड़ रहा, सिर्फ पॉलिटिकल नहीं मॉरल डिक्लाइन।
नहीं देखिए, वो तो उन्होंने बड़ा साफ कह दिया विवेक जी ने कि देश में अब सेक्युलरिज्म के लिए लड़ाई लड़नी पड़ेगी। ये आप, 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 आपकी जो ये शक्तियां हैं धर्म के नाम नाम पर देश में बंटवारा करने की, सब मित्र हो गए हैं अब। कांग्रेस पार्टी भी मित्र है उन्होंने कहा।
बिल्कुल लड़ेंगे हम।
हाँ वो तो नहीं नहीं कांग्रेस पार्टी तो इनकी सदैव से मित्र रही है।
नहीं नहीं, हम तो लड़ेंगे, ये तो कम्युनल कम्युनल एक एनवायरनमेंट जो क्रिएट कर रखा है, हम तो उसके खिलाफ लड़ेंगे।
हाँ मैं जवाब दे रहा हूं।
और आइडियोलॉजी पहले जी,
ठीक है,
हाँ सौरभ जी मैं याद दिलाना चाहता हूं, इनकी कांग्रेस से मित्रता कहां नहीं है। इंदिरा गांधी जी की सरकार जब माइनॉरिटी में आई थी 1969 में तो कम्युनिस्टों ने ही सबसे पहले बचाया था। और अब तो तमाम विदेश के डॉक्यूमेंट अवेलेबल हैं कि उसमें क्या क्या रोल था विदेशी शक्तियों का, क्या क्या था, वो सब मैं नहीं बोलना चाहता।
बैंकों बैंकों का नेशनलाइजेशन भी करवाया था, बैंकों का नेशनलाइजेशन भी करवाया था सर, सरकारी बैंकों को बेचा नहीं था आपकी तरह,
बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स सब अवेलेबल हैं, पुस्तकें अवेलेबल हैं। फिर इन्होंने अभी देखिए यूपीए वन में, यूपीए वन में इन्होंने कांग्रेस का
आ रहा हूं विवेक
ये भी
साथ दिया,
जी, आ रहा हूं मैं।
बोल दीजिए साथ में
तो ये कांग्रेस का साथ सदैव, अरे भाई अपने अपने टर्न पे बोलिए भाई, 69 में कौन सा सेक्युलरिज्म का इशू था?
जी। नहीं नहीं, नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स पे भी बोल दीजिए सुधांशु जी ना जरा, जो हमने करवाया था,
ये तो स्वार्थ की राजनीति थी। हाँ मैं बोल रहा हूं, अरे सुनिए तो, nationalisation of banks, privy purse को खत्म करना, फंडामेंटल राइट में राइट टू प्रॉपर्टी हटाना, इतना ही नहीं, कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल जिसे डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान की आत्मा कहा था, संविधान की प्रस्तावना, उसमें सिर्फ सेकुलर नहीं सोशलिस्ट शब्द भी जोड़ना।
कोई बोलिए ना sir ji. कोई कोई कुछ नहीं, आप आप जिस तरीके से, अब मैं फिर वो अडानी वाले इशू पे ले आऊंगा तो आप एम्बेरस हो जाएंगे। हमने स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के पैसे को गिरवी नहीं रखा था प्राइवेट हाथों में, ना एलआईसी के
अरे भाई अपने अपने टर्न पे बोलिए भाई।
अच्छा विवेक जी आप सुन ले, मैं आपके
पैसे को रखा था।
विवेक जी
पास उत्तर लेने के लिए जरूर आऊंगा।
अगर हमने कांग्रेस पे प्रेशर डाला था तो हमने
आपने अभी जो
आप सुन ले, हमारा
अपनी
बीच में बीच
आपका
आइडियोलॉजी और अपनी अपनी
में
टर्न आया, आप मेरी
बातें
आपने जो सवाल किया
बात की धज्जी उड़ा
मनवाई थी।
उसका ही जवाब दे रहे हैं ये। मैं आ रहा हूं आपके पास।
दीजिएगा, पर दर्शकों के साथ अन्याय मत करिए बीच में बोल के।
आपका टर्न आया, मेरे तथ्यों की धज्जियां उड़ा दीजिएगा, प्रतीक्षा करिए।
नहीं नहीं, आप आप गलत बोल रहे हैं ना।
अरे तो गलत मैं कह रहा हूं ना, अपने टर्न पे आप बोलिएगा और मेरी बात के चिन्ह चिन्ह उड़ा दीजिएगा, पर दर्शकों के साथ न्याय करिए, उन्हें बोलने दीजिए।
नहीं नहीं, आप ठीक है, आप बोलिए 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 बोलिए। जी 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 जी।
हमें अपनी बात, तो मेरा सिर्फ यह कहना था कि संविधान की उद्देशिका, जिसे डॉक्टर अंबेडकर ने संविधान की प्रस्तावना कहा, उसमें सिर्फ सेकुलर नहीं सोशलिस्ट शब्द भी जोड़ा गया। और यह वो दौर है जिस समय में केजीबी के एजेंट रहे यूरी बेजमेनेव ने और Mitrokhin's archive KGB and the world part two के अनुसार सीधे केजीबी से पैसा मिलता था कांग्रेस पार्टी को, इस ढंग के आरोप लिखे, ये मेरा नहीं कहना है। और उसी समय में सोशलिस्ट शब्द संविधान की प्रस्तावना में जुड़ गया, तो वो उस समय कोई सेकुलर वेकुलर मुद्दा नहीं था, वो कहानी कुछ और थी, वो शक्तियों की कहानी शायद आज भी उसी रूप से चल रही है। परंतु एक लाइन कह देना चाहता हूं, त्रिपुरा जाने के बाद अब कम्युनिस्टों के तीन ही पुर बचे हैं, एक केरल, एक जेएनयू और एक लुटियंस जोन का एक सेक्शन ऑफ मीडिया।
नहीं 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 नहीं, त्रिपुरा चिंता मत
अब बस तीन जगह पे ये बचे
चलिए
करिए, दो
हुए हैं, त्रिपुर
ठीक है,
मार्च को, दो मार्च को, दो मार्च को
बचे हैं, और इस कारण से यह स्थिति आई। अब हम अगले चुनावों पे आते हैं,
अब मैं जरा एक मिनट
सेलिब्रेशन ज्वाइन करिएगा
अब हम आगे के चुनाव।
सुधांशु जी आपकी इतनी बात पर जवाब ले लूं उनका।
हमारे साथ।
जी अब बोलिए, अब बोलिए विवेक जी, आप बोलिए
अब मैं
ओके ठीक।
सौरभ जी, आप इतना वक्त देंगे इतिहास में जाने के लिए और मुद्दे पे नहीं आएंगे तो क्या डिबेट आगे बहस चलेगी कैसे?
मैं जरा जवाब देना चाहूंगा जी। देखिए, सबसे पहली चीज है सुधांशु भाई, सुनिए,
एक मिनट जरा विवेक जी बोलिए।
नहीं नहीं सुन लीजिए जरा।
इतिहास ही पे डिबेट कर लीजिए ना, फिर वो करते हैं, मुद्दों पे करिए ना, बेरोजगारी पे करिए, महंगाई पे करिए।
अब सुधांशु भाई, सुधांशु भाई बड़ी क्लियर सी बात है, अगर हमने अगर हमने कांग्रेस के साथ गठबंधन किया, कांग्रेस को समर्थन दिया,
अंशुल जी, आपके गठबंधन के ऊपर बात हो रही है, उन्होंने आपके गठबंधन पर थोड़ा थोड़ा इतिहास की रोशनी डाली है। विवेक जी उसका जवाब दे रहे हैं, आप देना चाहें
नहीं नहीं, इतिहास
अरे
जवाब आप
की रोशनी बड़ी ठीक
इतिहास
भी दीजिए, मुझे कोई
है, लेकिन
नहीं मान्यवर, मैंने
एतराज नहीं है।
मैं भी रोशनी डालने दीजिए ना, औरों को भी मौका दीजिए रोशनी डालने के लिए।
2021 के गठबंधन की बात कही और 2023 के गठबंधन की बात कर रहा हूं, इसमें
मैं आ रहा हूं, आपके पास
सुनिए सुनिए
इतिहास क्या नजर आ रहा है?
भी आ रहा हूं,
सुनिए सुनिए
कम्युनिस्ट और कांग्रेस का गठबंधन
अभी आ, आप ही के साथ ही जवाब दे रहे हैं, विवेक जी को ही मौका दिया
जी,
2023 में है और
मैंने।
देखिए
2021 में बंगाल में था, इसमें कौन सा इतिहास है भाई?
विवेक विवेक श्रीवास्तव जी बोलिए।
जी जी सुनिए, देखिए बड़ी सीधी सी बात है सुधांशु भाई, लेफ्ट हमेशा अपनी आइडियोलॉजी के हिसाब से चलता है।
हाँ बोलिए।
हम आपकी तरह नहीं है कि स्वदेशी जागरण मंच आप बनाते हैं और 100% एफडीआई की आप बात करते हैं। हमारा एजेंडा, हम हम निजीकरण में विश्वास उस तरीके से नहीं करते हैं। नेशनलाइजेशन ऑफ बैंक्स हमारा एजेंडा था, कांग्रेस पार्टी ने हमें ऑब्लाइज किया और कांग्रेस की सरकारों ने हमारी डिमांड्स को माना, हम अपोजिशन में थे, इस बात को आप समझिए। हमने हमने अडानी साहब को स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और एलआईसी का पैसा नहीं दिया खेलने के लिए। हमने देश के गरीब जहां पैसा पैसा निवेश करते हैं उसको बचाने की राजनीति करी और करेंगे आगे भी। और आइडियोलॉजी में कॉम्प्रोमाइज नहीं होगा सत्ता के लिए, सीटों के लिए और वोटों के लिए।
ठीक है,
और लॉन्ग टर्म में आप देखेंगे कि देश को दिशा हम देंगे।
देखिए आज प्रधानमंत्री ने अपने भाषण में वाम वामपंथ का केवल एक बार जिक्र किया और वो उन्होंने किया कि आदिवासी इलाकों में वामपंथी उग्रवाद हुआ करता था, उस बहाने उन्होंने जिक्र किया वामपंथ का।
आप कॉम्प्रोमाइज कर चुके हैं अपनी नीतियों पे, हम नहीं करने वाले।
नहीं, कोई देखिए उग्रवाद, कौन सा उग्रवाद? हमने हमने इतने वर्षों तक बंगाल में सरकार चलाई, तो क्या हमारी सरकार उग्रवादी थी? त्रिपुरा में माणिक सरकार थे, एक रेस्पेक्टेड आदमी, रिक्शा पे चलते थे, मोबाइल फोन तक नहीं था, छह हजार रुपए बैंक अकाउंट में थे रिटायरमेंट के टाइम में, क्या वो उग्रवादी थे?
ठीक है,
केरल में क्या आपको मेरा पिनराई विजयन की सरकार है, वो उग्रवादी आपको दिख रहे हैं? हमारे बिहार के अंदर एमएलए हैं, वो उग्रवादी हैं क्या? इतने सारे हमारे मास फ्रंट ऑर्गेनाइजेशन चलते हैं, हम पार्लियामेंट में बैठे हैं, राज्यसभा में भी लोग हैं हमारे, क्या हम उग्रवादी हैं क्या? तो ये सब बोलने से उग्रवाद कुछ नहीं होता। सबसे बड़ा उग्रवादी वो है जो आज धर्म के नाम पे, हिंदू मुसलमान के नाम पे लोगों को लड़वा रहा है, रोजगार दे नहीं रहे हो, स्कूल की फीसें बढ़ी हुई हैं, नौकरियां हैं नहीं, बस हिंदू मुसलमान हिंदू मुसलमान, ये उग्रवाद होता है, ये असली उग्रवाद है जिससे देश आज ग्रसित है और इसको बंद करने की जरूरत है।
चलिए ठीक, चलिए अंशुल जी के पास मैं जा रहा हूं। अंशुल जी, आप आगे की बात करना चाहते थे, आगे की बात करते हैं। यहां से आगे जब चुनाव में चलेंगे आगे, बहुत सारे राज्य, कुछ राज्य इनके हैं जहां इनकी सरकार बचानी है, कुछ राज्य आपके हैं जहां आपको बचानी है, आप इनसे छीनना चाहते हैं या आपसे छीनना चाहते हैं। लेकिन हर राज्य में कोई एक नैरेटिव तो काम नहीं करेगा, जैसा विवेक जी सजेस्ट करना चाहते हैं कि देश में बंटवारा, हिंदू मुसलमान नफरत, क्या ये एक ऐसा पहलू है जो हर राज्य पर हावी हो जाएगा चुनाव पर?
नहीं, हम किसी का वो छीनना नहीं चाहते। ये तो ये तो भाजपा की हरकत है, उनकी तबीयत है कि बहुमत की सरकार गिरा देते हैं। खरीद फरोख्त की राज, राजनीति और सियासत तो उनसे सीखिए ना। तो किसी से कोई हक छीनना नहीं चाहते। जमहूरियत है यहाँ पर, प्रजातंत्र है और प्रजातंत्र के आधार पर हम सत्ता में आएंगे, भाजपा की तरह नहीं। तो इस तरह की तुल, तुलना मत कीजिए। मैं उनसे, देखिए सुधांशु जी से कुछ मैं सवाल पूछना चाहता हूं। ये बड़ी बड़ी बात करते हैं ना आदिवासियों की, क्योंकि इस आधार पर ये चुनाव लड़ रहे हैं, प्रधानमंत्री ने बड़े बड़े शब्द किए, उन्होंने अपने फॉरेस्ट रूल्स में तब्दीलियां की कि नहीं की, कि जंगलों को वो अपने इख्तियार में करना चाहते हैं ताकि उनके जो मित्र हैं, जो कारोबारी मित्र, उनको प्रसन्न करना चाहते हैं। ये उनकी एक तरह से उनकी तबीयत है, उनकी साजिश है। ये उन्होंने एसटी एससी सब प्लान को खत्म किया कि नहीं, जो यूपीए ने चलाया था। बड़ी बड़े एससी एसटी की सब प्लान की बात, वो उनके प्रोत्साहन की बात करते हैं, उनकी विकास की बात करते हैं।
जी।
उन्होंने सारे ऐसे कार्य किए जिससे जो यहां पर जो गरीब है, जो वंचित है, उनके हक, उनके अधिकार छीने जाएं उनकी नीतियों से। वो निजीकरण करते जा रहे हैं, देश की सारी संपत्तियां बेचते चले जा रहे हैं, लैटरल एंट्री हो रही है, आरक्षण पे सवाल उठ रहे हैं।
ठीक
इन्हीं की आरएसएस के जो बड़े-बड़े लोग हैं यहां पर, और इनकी कहां से विचारधारा उत्पन्न होती है? आरएसएस से। और आरएसएस से आवाजें आती हैं कि भाई आरक्षण पे बहस होनी चाहिए, आरक्षण अब खत्म होना चाहिए। तो आरक्षण पे अगर सवाल उठ रहे हैं, निजीकरण हो रहा है, तो आदिवासी और जो दलित वंचित जो समाज है, जिनके जिनके लिए वो बड़ी बड़ी बातें करते हैं, वो जाएगा कहां पर?
ठीक है,
सीधा सवाल है ना उनसे।
अंशुल जी, आप जो बात उठा रहे हैं, मैं अगर इसको सीधे सीधे, क्योंकि आज हम चुनावी राजनीति की बात कर रहे हैं उससे भी जोड़ूं तो बहुत अहम इसलिए है, हर राज्य में एक साइजेबल वोट है ट्राइबल पॉपुलेशन का, और तेलंगाना में, छत्तीसगढ़ में, राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, तमाम राज्यों के अंदर, त्रिपुरा में तो है ही, हम आज बात कर ही रहे हैं उसकी। तो आपने जो बात की उसका जवाब दें सुधांशु त्रिवेदी जी कि अब तो आदिवासियों के हक की बात है। अभी जो त्रिपुरा के राजा प्रद्योत हैं उनकी एक बात हम सुन रहे थे, उन्होंने कहा कि देश को पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति देने से आप ये ना सोचें कि देश के सारे आदिवासियों का उद्धार हो गया।
हम्म, बिल्कुल जवाब देते हैं साहब। ऐसा है कि पहली बात तो यह है कि अगर यह आदिवासी संदर्भ में हम बात करना चाहें, यह बताइए शेड्यूल्ड ट्राइब्स मंत्रालय कब बना था? अटल जी की सरकार के समय में बना था। पहले एससी एसटी कमीशन एक हुआ करता था, अब शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए अलग कमीशन बना। किसके जमाने में बना? हमारे जमाने में बना। आज आप बताइए, आज ही प्रधानमंत्री जी क्या बोल रहे थे? छोटी सी एक बात कहता हूं, बांस का काम आदिवासी क्षेत्र के लोग बहुत भारी मात्रा में करते थे, उनके ज्यादातर प्रोडक्ट बांस के बने हुए थे। कांग्रेस के रिजीम में बांस का को इस प्रकार से लेकर अपने आप उसका आप यूज नहीं कर सकते थे, जो प्रतिबंधित था। हमारी सरकार ने, मोदी जी की सरकार ने आके उसको फ्री कर दिया। अब ये बताइए, एमएसपी पहली बार 20-22 ऐसी चीजें हैं जो आदिवासी ही उगाते हैं और उनपे एमएसपी हमारी सरकार दे रही है। ये किसी ने उससे पहले किया था क्या? एकलव्य विद्यालय जितने हमने खोले हैं उससे पहले किसी ने किया था क्या? आज प्रधानमंत्री जी का भाषण याद करिए, उन्होंने कहा कि अनुसूचित जनजाति के क्षेत्रों में जो विद्यालय होते थे उनमें साइंस विषय ही नहीं होता था लगभग ज्यादातर विद्यालयों में। अब जब बच्चा साइंस ही नहीं पढ़ेगा तो डॉक्टर इंजीनियर कैसे बनेगा? अब साइंस की पढ़ाई की व्यवस्था हमारी सरकार ने आने के बाद की, तो ये उनकी सरकार के जमाने में हुई या हमारी सरकार के जमाने में? ऑर्गेनिक फार्मिंग के लिए हमारी सरकार ने एक व्यवस्थित योजना चलाई, बजट में प्रावधान किया। और इनके लिए बता दूं जानकारी के लिए कि गुजरात का डांग जिला जो आदिवासी बाहुल्य जिला है, देश का पहला प्योर ऑर्गेनिक फार्मिंग वाला राज्य बन गया। तो हमने जमीनी धरातल पर भी उतना ही काम किया है और उनको संवैधानिक अधिकार देने का भी उतना ही काम किया, चाहे मंत्रालय बनाना हो या कमीशन बनाना। और आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ था कि आदिवासी समुदाय का कोई व्यक्ति राष्ट्रपति के पद पर पहुंचा हो तो जिसे उसे कहते हैं कि उनको सम्मान और गौरव का आ, उनको आ, भान कराने का काम भी हम ही ने किया है। तो हमने ईमानदारी से, और एक और मैं बात कह देना चाहता हूं, एक बात और कह देना चाहता हूं, क्रिश्चियन मिशनरीज के अलावा प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन बताइए कोई जो आदिवासी क्षेत्रों में काम करता हो।
ठीक है,
सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन वनवासी कल्याण आश्रम जो संघ से जुड़ा हुआ है। अगर वनवासी कल्याण आश्रम नहीं होता, आज ऑलमोस्ट सारे के सारे ट्राइबल्स कन्वर्ट हो गए होते। अपनी ईमानदारी से जाके सुदूर क्षेत्रों में काम करते हुए सेवा के भाव से, जान की परवाह किए बगैर कई कई लोग मारे गए। इसके बावजूद स्कूल विद्यालय खोलना केवल सेवा के भाव से, कन्वर्जन के भाव से नहीं।
चलिए ठीक,
और ये मैं झूठ ऐसे नहीं बोल रहा हूं, ये कांग्रेस के जमाने की उन्नीस की जस्टिस नियोगी कमीशन की रिपोर्ट से लेके अरुणाचल प्रदेश की उन्नीस सौ सत्तासी की रिपोर्ट तक देख लें तो हमने मनसा वाचा कर्मणा काम किया है ट्राइबल समुदाय के उत्थान के।
विवेक जी कुछ कहना चाह रहे हैं आपकी बात पर जी, समय भी कम है विवेक जी।
देखिए देखिए इनका जो मॉडल ऑफ डेवलपमेंट है ना, उसमें कुछ कीवर्ड आते हैं, हिंदू राष्ट्र, कन्वर्जन ना हो, लव जिहाद, आबादी कंट्रोल। तो इनके जितने भी जो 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 शब्द जो सो कॉल्ड डेवलपमेंट के लिए भाजपा के लोग यूज करते हैं, ये डेवलपमेंट ओरिएंटेड है ही नहीं। इनको आदिवासियों की चिंता नहीं है, इनको अचानक ये चिंता होगी कि अरे भाई किसी तरीके से इनके कन्वर्जन को रोको।
ठीक है,
आप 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 आपने आपने इस धर्म में लोगों को बांटा, पचासी परसेंट हिंदुओं का जो बहुजन समाज है उसको उसके राइट्स नहीं दिए।
आप ये कहना चाहते हैं कि आदिवासी समाज में इनका इंटरेस्ट केवल इतना है कि वो कन्वर्ट ना हो पाए, इसके अलावा और कुछ नहीं।
नहीं नहीं, हाँ हाँ, बस उससे ऊपर इनका कोई इंटरेस्ट नहीं है, इनकी को, इनकी इनकी कोई डेवलपमेंट की मंशा नहीं है।
अच्छा चलिए ठीक, एक छोटा जवाब सुधांशु जी, समय खत्म हो गया, शॉर्ट में सुधांशु जी,
छोटा सा जवाब। देखिए, पहली बात तो मैं ये कह दूं, ये कीवर्ड्स बोलने में विवेक जी एक गलती कर गए। लव जिहाद शब्द किसी संघ भाजपा ने नहीं दिया था, केरल के कम्युनिस्ट पार्टी के मुख्यमंत्री वीएस अच्युतानंदन ने दिया था केरल हाईकोर्ट में केरल एसटीएफ की रिपोर्ट के आधार के ऊपर।
नहीं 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 नहीं, कानून किसने बनाया? नहीं नहीं, ये कानून कौन बनाना चाहता है?
अब दूसरी बात हम बता रहे हैं, अरे भाई आपने अपने टर्न में बोलिए भाई।
किस राज्यों में बनाया ये कानून? ये प्रोग्रेसिव कानून आपने किस
समय खत्म हो गया विवेक जी,
अरे
राज्य
आपकी बात का उत्तर ले
भाई कानून की
में बनाया, ये
लूं बस, फिर शुक्रिया ही करने
बात नहीं, पिनारी विजयन का
तो बताइए।
का वक्त है
दिया हुआ ये वर्ड है लव जिहाद, झूठ मत बोलिए भाई। कीवर्ड आपका है, कीवर्ड हमारा नहीं है।
नहीं नहीं, वर्ड को छोड़ो, कानून किसने बनाया?
अब आपको, अब आप हकीकत, दूसरा मैं कहना चाहता हूं,
उत्तर प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में
जी,
हम ईमानदारी से वनवासी कल्याण आश्रम ईमानदारी से काम करता है, सेवा भाव से।
माइनॉरिटी के लड़कों को हैरेस कौन को हैरेस करने के लिए ये शब्द आपने यूज
बाकी सब जो ट्राइबल एरिया में जाते हैं केवल कन्वर्जन के भाव से जाते हैं,
चलें ठीक,
लेकिन हिंदू मुसलमान के ऊपर उठिए, हिंदू मुसलमान के ऊपर उठिए।
अन्यथा वो केवल सेवा करे, क्यों कन्वर्ट करने की कोशिश करते हैं।
चलिए
और जहां तक इनकी पार्टी का कैरेक्टर बिल्कुल साफ है, सुनिए एक लाइन और कह दूं सौरभ जी, इनकी पार्टी का नाम है कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया।
नहीं नहीं, आप सेवा जरूर करिए, सेवा सबको करनी चाहिए, लेकिन आपकी मंशा सेवा करने की अलग है, आपकी सेवा सेलेक्टिव है।
ये भारत की कम्युनिस्ट पार्टी अपने कहते हैं, ये मल्टीनेशनल की इंडियन ब्रांच है, ये
हाँ बिल्कुल, हाँ तो उससे क्या हो गया
चलिए
अपने को इंडियन मानते ही नहीं है।
साहब?
कम से कम इंडियन नेशनल कांग्रेस इंडियन तो कहती है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, ये भारत की कम्युनिस्ट पार्टी है, कोई जाके चेक कर ले।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, सबकी आइडियोलॉजी है। आप हिटलर से आइडियोलॉजी लेकर के आए, आप फांसीवादी आइडियोलॉजी हिटलर से लेकर के आए।
चलिए, आज तो एक चुनाव पर एक चुनाव पर हमारी बात हुई, त्रिपुरा पर ज्यादा। अब इसके बाद तो खैर अब पूरी लड़ी है, पूरी श्रृंखला है, तो अब चुनाव की बात होती रहेगी आप लोगों से। बहुत शुक्रिया सुधांशु त्रिवेदी जी, अंशुल जी, विवेक जी, देवेंद्र जी, स्टूडियो में आने के लिए।
india tv हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।